राश्टी और अंतराश्टे इस्तर पर पदक जीतने वाले राजस्थान के खिलाडियों को अब राजे सरकार में सीधे नौकरी मिलेगी। राजे सरकार ने नियमों में संक्षोधन करके अब खिलाडियों से आविदन मांगना शुनू कर दिया है। हलाकि 2014 में अंतराश्टे इस्तर पर परचम नहराने वाले खिलाडी अब भी नौकरी से वन्चित ही रहेंगे। रिपोर्ट आप देखें। खेलोंगे, कूदोंगे, बनोंगे नवाब। जी हाँ, प्रदेश में अब यही कहावत चर्तार्थ होने वाली है। मुख्यमंत्री अशो गहलोत ने अब खिलाडियों को आउट आफ टर्ण नौकरी का तोहफा दिया है। नौकरी को लेकर खेल विवा की ओर से आज से प्रदेश के खिलाडियों से आविदन आमंतरित किये गए। 2016 से लेकर अब तक फिलहाल 465 खिलाडी नौकरी पाने की इकतार में शामिल हो गए हैं। हलागि इस दाइरे में 2014 के मेडलिस्ट खिलाडियों को शामिल नहीं किया गया। पदक विजिता खिलाडियों को तोफा आउट आफ टर्ण नौकरी देगी सरकार आज से फॉर्म भराने की कवायद शुरू। 2016 से अब तक 465 खिलाडी चैनित ग्रेड A, B और C में खिलाडियों से मागे गए आविदर। A कैटेगरी में 10, B में 13, C में 443 खिलाडी शामिल खिलाडियों को बिना कोई परिक्षा दिये मिलेगी नौकरी। नौकरी के अबहाब में अब तक प्रदेश के खिलाडी पलायन को मजबूर थे। लेकिन अब उनको प्रदेश से बाहर जाने के जरूरत नहीं है। राश्ट्री और अंतराश्ट्री इस्तर पर पदक जीतने के बाद अब उनको राजस्थान में ही बिना परिक्षा और इंट्रिव्यू दिये नौकरी मिलेगी। हालांकि इसके लिए पूरवर्ती सरकार ने नियम बनाये थे लेकिन मजूदा खेल मंत्री अशुक चांवना के प्रयास से अब इसमें संशोधन किये गए है। अब कई प्रतियोगिताओं को इसमें जोड़ा गया है। हावन जी ने, डिपार्टमेंट के सेकेटरी मेंदर मीना जी ने और आप लोगों की पूरी टीम इससे पहले सेकेटरी अरो नासीजा जी थे, उन्होंने भी इसके उपर बहुत मेहनत करी। सबने मिलकर आट-दस महीने की, बारा महीने की मेहनत कामियाब हुई। हावन जी ने, डिपार्टमेंट के पदक विजेता, साउथ एशियन गेम्स के पदक विजेता को रखा गया है, जबके C कैटेगरी में नेशनल गेम्स और नेशनल पैरा गेम्स के पदक विजेता, रंजी ट्रॉफी के विजेता शामिल किये गए हैं। यानि अब राज्थान के जर्सी पहन कर पदक जीतने वाला खिलाडी नौकरी का हकदार होगा। नौकरी सुरक्षित हो जाएगी, वेकेंसी नहीं भी होगी, तब भी उन खिलाडियों की नौकरी लगेगी, ऐसा कानून लाने में हम लोग कामियाब होएं। तो ये सारे 465 प्लेयर्स हैं, इनकी कहीना कहीन नियुक्ति उलच जाएगी, तो इसको कर देना चाहिए। और इसके अलावा जो पुराने हैं गिंती के प्लेयर्स होगे, उसके बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन अब इमिजेट इसमें रेक्ट्रस्पेक्टिव करने के बाद चेड़ना उचित नहीं है। दरसल खेल विवा की लाल फिता शाही के चलते ऐसा हुआ। अब खेल मंत्री ने पहल करते हुए खिलाडियों से फॉर्म भरवाने शुरू कर दिये हैं। अब उम्मीद की जा रही है कि खिलाडियों को नौकरी मिल जाएगी लेकिन अन्याए उन खिलाडियों के साथ भी हुआ है जिन्होंने 2014 के कॉमनवेल्थ और इशिन गेम्स में पदक जीते थी। दरसल नए नियमों में 2016 और उसके बाद पदक जीतने वाले खिलाडियों को ही शामिल किया किया है। खिल मंत्री ने कहा कि हमने इस बारे में प्रस्ताव भेजा था लेकिन लौड डिपार्टमेंट ने उसे खारिश कर दिया। मुझे लगता है कि इसके अंदर शंशोधन करके जो हमने ढील दी है उससे जब कुछ बच्चों को नोकरियां लगेगी उससे राजस्तान में खेलों का वातावरन बनेगा। मैं आपको बताओं उसका जीता जाता एक्जामपल यह है कि जब हमने दो प्रतिशत सरकारी नोकरियों के अंदर खिलाडियों का अमिंडमेंट किया उससे पहले चोगान में सवासो बचे कबड़ी की प्रेक्टिस किया करते थे। आज 600-700 से उपर हैं और राजस्तान में कबड़ी के उपर अभी अभी हमारी कबड़ी टीम ने ब्रॉंज मेंडल जीता है नैशनल में। यूँकि इस समस्या को जल्द दूर कर दिया जाएगा। फरस्ट इंडिया न्यूज के लिए जैपर से नरेश शर्मा की रिपोर्ट।